नमस्ते, मैं हूं आपकी फार्मासिस्ट Ashwini और आज हम बात करेंगे Doxycycline के बारे में। Doxycycline एक ट्राइसाइक्लिक एंटीबायोटिक है जो शरीर में बैक्टीरिया से लड़ती है। Doxycycline का उपयोग कई अलग अलग जीवाणुओं के संक्रमणों के इलाज के लिए किया जाता है, जैसे कि मुहासे, urine infection, urinary tract infection, intestinal infection, कि आंतों का इन्फेक्शन, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, आँखों का इन्फेक्शन, क्लेमाइडिया, उपदंश, मसूड़ों की बीमारी और अन्य कई समस्याएं। Doxycycline के कुछ रूपों का उपयोग malaria को रोकने के लिए, anthrax के इलाज के लिए या, या घुन, टिक्स या जू के कारण होने वाले संक्रमण के इलाज के लिए किया जाता है। यदि आपको किसी टेट्रासाइक्लिक साइक्लिन एंटीबायोटिक से एलर्जी है तो आपको Doxycycline नहीं लेना चाहिए। आठ वर्ष से कम उम्र के बच्चों को Doxycycline का उपयोग केवल गंभीर या फिर जानलेवा स्थितियों में ही करना चाहिए। ये दवा बच्चों में दांतों के स्थायी पीले या फिर भूरे रंग के कारण का कारण बन सकती है। गर्भावस्था के दौरान Doxycycline का उपयोग करने से अजन्मे बच्चे को नुकसान हो सकता है या बाद में बच्चे के जीवन में स्थायी दांत मलिनीकरण यानी कि परमानेंट दांतों का स्टेनिंग हो सकता है। इस दवा इस दवा को लेने से पहले ये सुनिश्चित करने के लिए कि Doxycycline आपके लिए सुरक्षित है, अपने डॉक्टर को बताएं अगर आपको आ, कोई लीवर की बीमारी, किडनी की बीमारी, एस्थमा या फिर सल्फाइट एलर्जी है, या आपकी आपके स्कल के अंदर बढ़ा हुआ प्रेशर है, या यदि आपके रक्त को पतला करने वाली दवाई जैसे कि वॉरफेरिन भी लेते हैं। गर्भावस्था के दौरान इस दवा को लेने से अजन्मे बच्चे के दांत और हड्डियों का विकास प्रभावित हो सकता है। गर्भावस्था के अंतिम आधे भाग के दौरान Doxycycline लेने से बच्चे के जीवन में बाद में स्थायी दांत मलिनीकरण हो सकता है, यानी कि परमानेंट दांतों का स्टेनिंग हो सकता है। अपने डॉक्टर को बताएं कि अगर आप गर्भवती है या फिर इस दवा का उपयोग करते समय गर्भवती हो जाती है। Doxycycline गर्भनिरोधक गोलियों को कम प्रभावित बना सकती है। गर्भावस्था को रोकने के लिए अपने डॉक्टर से कोई अलग कॉन्ट्रासेप्शन के उपयोग के बारे में बात करें। Doxycycline स्तन के दूध में जा सकती है और नर्सिंग करने वाले शिशु के हड्डी शिशु में हड्डी और दांत के विकास को प्रभावित कर सकती है। एब्जॉर्प्शन की लिमिट अज्ञात है। जब आप ये दवा ले रहे हो तो स्तनपान ना करें। बच्चों को Doxycycline का उपयोग केवल गंभीर या फिर जानलेवा स्थितियों जैसे कि anthrax या फिर रॉकी माउंटेन स्पॉटेड फीवर के मामलों में करना चाहिए। Doxycycline बिल्कुल वैसे ही ले जैसे आपके डॉक्टर ने आपको बताया है। अपने लेबल पर दिए गए सभी निर्देशों का पालन करें। इस दवा को बड़ी या फिर छोटी मात्रा में या फिर प्रिस्क्राइब पीरियड से अधिक समय तक ना लें। एक पूरे गिलास पानी के साथ Doxycycline लें। जब आप ये दवा ले रहे हो तो खूब सारे लिक्विड पदार्थ पिए। यदि दवा आपके पेट को ख़राब करती है तो अधिकांश ब्रांड के Doxycycline को भोजन या फिर दूध के साथ लिया जा सकता है। Doxycycline के विभिन्न ब्रांड्स में उन्हें भोजन के साथ या बिना लेने के बारे में अलग अलग निर्देश दिए होते हैं।
सस्टेन रिलीज कैप्सूल या टैबलेट को कुचले, तोड़े या खोले नहीं, गोली को पूरा निगल लें। यदि आप malaria के प्रिवेंशन के लिए doxycycline लेते हैं तो जहाँ malaria आम है उस क्षेत्र में प्रवेश करने से एक या दो दिन पहले ही इस दवा को शुरू करें। Doxycycline इंजेक्शन द्वारा दिया जाता है यदि आप मुंह से दवा लेने में असमर्थ हैं। पूर्ण निर्धारित अवधि के लिए इस दवा का प्रयोग करें। संक्रमण पूरी तरह को तरह से साफ होने से पहले आपके लक्षणों में सुधार हो सकता है। खुराक छोड़ने से आपको आगे इन्फेक्शन का खतरा बढ़ सकता है जो कि एंटीबायोटिक दवाओं के लिए रेजिस्टेंट है, यानी कि प्रतिरोधी है। Doxycycline वायरल इन्फेक्शन जैसे कि flu या फिर सामान्य जुकाम का इलाज नहीं करेगी। एक्सपायरी हो चुके doxycycline का इस्तेमाल करने से अधिक किडनी खराब हो सकती है। Doxycycline लेने से पहले या बाद में दो घंटे के भीतर iron supplement, multivitamin, calcium supplement, antacid ना लें। Doxycycline के साथ कई अन्य एंटीबायोटिक लेने से बचें जब तक कि आपके डॉक्टर ने आपको ऐसा करने के लिए ना कहा हो। धूप में धूप में आने से बचें। Doxycycline से आपको अधिक आसानी से सनबर्न हो सकता है। जब आप बाहर जाए तो सुरक्षात्मक कपड़े पहनें और सनस्क्रीन का उपयोग करें। यदि आपको doxycycline की एलर्जिक रिएक्शन के संकेत है जैसे कि पित्ती, सांस लेने में कठिनाई, चेहरे या गले में सूजन या फिर कोई गंभीर सी गंभीर स्किन रिएक्शन जैसे कि बुखार, गले में खराश, आँखों में जलन, त्वचा में दर्द या फिर लाल या बैंगनी कलर के चकत्ते जो फैलते हैं और छीलने का कारण बनते हैं, अगर ये लक्षण आपको दिखे तो आप तुरंत मेडिकल हेल्प लें। अगर आपकी त्वचा पर लाल चकत्ते, बुखार, ग्रंथियों में सूजन, flu जैसे लक्षण, मांसपेशियों में दर्द, गंभीर कमजोरी, असामान्य चोट लगना जो या फिर आपकी त्वचा या आँखों का पीला पड़ना, अगर इनमें से आपको कोई लक्षण है तो आप आपके डॉक्टर से बात अपने डॉक्टर को बताएं। अगर आपको गंभीर पेट में दर्द, दस्त जो पानी या फिर खूनी है, गले में जलन, निगलने में परेशानी, सीने में दर्द, अनियमित हृदय ताल यानी कि अरिथमिया, सांस लेने की कमी, सांस लेने में कमी महसूस होना, कम या फिर बिल्कुल भी पेशाब ना होना, त्वचा का पीला पड़ना, आसानी से चोट लगना या रक्तस्राव होना, गंभीर सिर दर्द, आपके कानों में बजना, चक्कर आना, मतली, दृष्टि की समस्या या फिर आपकी आंखों के पीछे दर्द होना, भूख न लगना, पेट के ऊपरी हिस्से में दर्द जो कि आपकी पीठ तक फैल सकता है, थकान, मतली या उल्टी, तेज़ हृदय गति, गहरे रंग का पेशाब या फिर अगर पीलिया हो तो अपने डॉक्टर को कॉल करके बताएं। Doxycycline के ड्रग इंटरेक्शन जानने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि अगर आपको मेरा ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लग रहा है तो आप इसे प्लीज़ लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें और फार्मासिस्ट Ashwini को ज़रूर सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन भी ज़रूर दबाएं। बेल आइकन दबाने से जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूंगी इसका आपको नोटिफिकेशन मिलेगा और आप मेरा कोई भी वीडियो मिस नहीं करेंगी। तो चलिए अब हम जानते हैं doxycycline की ड्रग इंटरेक्शंस के बारे में। कभी कभी एक ही समय में ज़्यादा दवाओं का उपयोग करना सुरक्षित नहीं होता है। अन्य दवाएं doxycycline के साथ परस्पर इंटरेक्ट कर सकती है, जिन जिनमें डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन, नॉन प्रिस्क्रिप्शन वाली दवाएं, विटामिन और हर्बल प्रोडक्ट्स भी शामिल है। कुछ दवाएं जो Doxycycline के साथ रिएक्ट करती है वे है एसिट्रेटिन, आइसोट्रेटिनोइन, बार्बिचुरेट्स जिनमें फिनो फिनो फिनोबार्बिटॉल काफ़ी फेमस है, ब्लड थिनर जैसे कि वॉरफेरिन, डिगॉक्सिन, फेनिटोइन इत्यादि। मार्केट में Doxycycline के कई सारे ब्रांड्स अवेलेबल हैं। इनमें से मार्टीडॉक्स, लेंटेक्लिन, विबा विबाजिम, डॉक्सीपाल, डॉक्स्ट, डॉक्सी काफ़ी फेमस ब्रांड्स हैं। अठारह वर्ष से कम आयु के बच्चों में तीव्र इन्फेक्शन के उपचार के लिए Doxycycline की सामान्य खुराक पहले दिन 200 मिलीग्राम, जो कि एक खुराक के रूप में या फिर 12 घंटे के इंटरवल के साथ विभाजित डोज में दी जाती है। इसके बाद मेंटेनेंस की खुराक 100 मिलीग्राम प्रतिदिन है। डोज प्रिस्क्रिप्शन से अधिक होने पर साइड इफ़ेक्ट्स होने की घटनाओं में वृद्धि हो सकती है। लक्षणों और बुखार को कम होने के बाद कम से कम 24 से 48 घंटों तक थेरेपी जारी रखना चाहिए। तो ये हो गई जानकारी Doxycycline के बारे में। आशा करती हूँ आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप टर्बिनाफिन के बारे में जानना चाहते हैं तो यहाँ क्लिक करें। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye and take very good care of yourself.